Hi guys, welcome back to my channel. इस video में आपका बहुत ज़्यादा स्वागत है। इस video में हम जानेंगे कि जो Pro सीरीज़ के फ़ोन रहते हैं एप्पल के, वो किन लोगों को बाय करने चाहिए और आपकी यूजेज में Pro सीरीज़ के फ़ोन का क्या महत्व रहेगा, मैं आपको इस video में बताऊंगा। आपको ये video स्किप नहीं करनी है। अगर आप कोई सेकेंड हैंड फ़ोन या फिर आप नया एप्पल का डिवाइस बाय करने की सोच रहे हो तो आप कंफ्यूज हो कि भाई 13 लिया जाए कि 13 Pro, 14 लिया जाए कि 14 Pro, 15 या 15 Pro सीरीज़ या 15 Pro मैक्स, मैं आपको इस video में बताऊंगा। सबसे पहली चीज़ों की शुरुआत करते हुए मैं आपको काउंटडाउन कैटेगरी बनाऊंगा। सबसे पहले आती है गेमर्स की कैटेगरी, सेकंड नंबर पर आ रही है कंटेंट क्रिएटर्स की, जिनको कैमरा वगैरह यूज़ करना है। और फिर बात करते हैं जो नॉर्मल बंदे हैं वो Pro सीरीज़ लें या Non Pro सीरीज़ लें, जिनको जस्ट नॉर्मल टास्क करने हैं डेली टू डेली, जैसे फ़ोन हम यूज़ करते हैं। सो, सबसे पहली चीज़ गेमर्स की बात करते हैं। सो गाइज़, अगर आप गेमिंग करना चाहते हो, अब जो एप्पल ने डिवाइसेस रोल आउट किए हैं वो दो डिवाइसेस सपोर्टेड हैं गेमर्स के लिए। सबसे पहला जो कि Pro मैक्स सीरीज़ वाला फ़ोन होता है, जिसमें आपको टॉप नॉच जो है highest resolution, highest display smoothness, highest आपको रैम देखने को मिलेगी, जिसके कारण परफॉर्मेंस में कोई फ़र्क देखने को नहीं मिलेगा। फॉर एग्जांपल ये iPhone 13 मान लेते हैं कि ये iPhone 13 है और ये 13 Pro है। सो दोस्तों 13 में आपको चार जी बी की रैम देखने को मिलेगी, उसी के साथ साथ 13 Pro में आपको छः जी बी की रैम देखने को मिलेगी। 13 का जो डिस्प्ले पैनल है वो 60 हर्ट्ज सपोर्ट करता है, लेकिन 13 Pro का जो डिस्प्ले पैनल है वो 120 हर्ट्ज सपोर्ट करता है, जिसके कारण आपको गेम में स्मूथनेस ज़्यादा देखने को मिलेगी। और उसी के साथ साथ आपको BGMI जैसी गेम्स में 90 हर्ट्ज का, 90 FPS का सपोर्ट देखने को मिलेगा Pro सीरीज़ में। iPhone 13 Pro में आपको 90 FPS देखने को मिलेंगे। अगर दोस्तों आप गेमिंग के लिए फ़ोन बाय कर रहे हो 13 Pro या 14 Pro या 15 Pro, तो रुक जाओ, आपको Pro मैक्स वाला वेरिएंट बाय करना है। अगर गेमर्स आपको मैक्स वाला वेरिएंट में क्या फ़ायदा होगा, सबसे पहले उसका डिस्प्ले साइज़ और बड़ा होगा, जो कि गेम देखने में ज़्यादा मज़ा आएगा, और उसी के साथ साथ उसकी बैटरी भी बड़ी होगी। अगर आप 120 हर्ट्ज़ की डिस्प्ले चला रहे हो तो उसको पावर कंज्यूम करने के लिए बैटरी भी बड़ी चाहिए। सो इसीलिए आपको, अगर आपके पास पैसे ज़्यादा हैं, थोड़े से आप और इन्वेस्ट कर सकते हो, तो हमेशा Pro मैक्स वाला वेरिएंट लेना है और वो भी ज़्यादा स्टोरेज वाला। उसी के साथ साथ गेमर्स के लिए एक और फ़ोन सजेस्ट करूंगा। अगर दोस्तों आपके पास थोड़ा बजट इशू है लेकिन आपको बैटरी भी बड़ी चाहिए और डिस्प्ले भी बड़ी चाहिए, तो आपको फ़ोन देखने को मिल जाएगा जैसे 14 प्लस, 15 प्लस। एप्पल ने ये जो है अब प्लस वाली सीरीज़ ऐड करके काफ़ी यूज़र्स को इजी ईजीएस्ट बना दिया है, उनका जो है डिसाइड करना कि वो कौन सा फ़ोन बाय करें। सो दोस्तों ये तो अभी तीन कैमरास वाले जो है आपको गेमर्स को कैमरास की बहुत ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ेगी, उनको तो परफॉर्मेंस चाहिए, उनको तो हार्डवेयर चाहिए। सो गाइज जो प्लस सीरीज़ वाले फ़ोन्स हैं ना, उनमें आपको बड़ी डिस्प्ले देखने को मिल जाएगी और उसी के साथ साथ बड़ी बैटरी देखने को मिल जाएगी। नो डाउट उसमें जो रैम रहेगी वो चार जी बी की ही रहेगी। जैसे iPhone 14 जो 14 प्लस है उसमें चार जी बी की रैम, आई थिंक चार जी बी की, I believe six G B की रैम है और same to same iPhone 13 Pro वाला प्रोसेसर है जो कि ए फिफ्टीन है। और उसी के साथ साथ अगर आप iPhone 15 प्लस बाय करते हो तो उसमें iPhone 14 Pro वाला प्रोसेसर देखने को मिलेगा जो कि ए सिक्सटीन बायोनिक चिपसेट है और आपको छः जी बी की ही रैम देखने को मिलेगी। आठ जी बी की जो रैम है वो Pro सीरीज़ वाले फ़ोन्स में है, जैसे कि iPhone 14 Pro और iPhone 15 Pro में। सो दोस्तों यहाँ पर रैम देख रहे हो ना, किस लेवल की रैम देखने को मिल रही है। अब बात करते हैं कंटेंट क्रिएटर्स के लिए, जिनके लिए 14 Pro, 14 Pro Max या 15 Pro या 15 Pro Max या 13 Pro या 13 Pro Max भी चलेगा। अगर आप कंटेंट क्रिएटर हो तो दोस्तों आप Pro सीरीज़ के साथ भी जा सकते हो, आपको ज़रूरी नहीं है कि Pro मैक्स बाय ही करना है। वैसे मैं आपको रिकमेंडेशन ये दूंगा कि आप मैक्स बाय करोगे तो हमेशा फ्यूचर प्रूफ रहोगे, क्योंकि मान लो कि इतनी बैटरी आपको देखने को मिल रही है, अगर आपको थोड़ी सी और ज़्यादा मिल जाए तो आपके लिए ही बेनिफिशियल है। सो दोस्तों जब आप कंटेंट क्रिएट कर रहे हो, जैसे वीडियो शूट कर रहे हो, तो आपको ऑफकोर्स उसके लिए भी कैमरा में बैटरी ज़्यादा चाहिए कैमरा को यूज़ करने के लिए। सो जैसे कि आपको कंटेंट क्रिएटर्स, आपको फ़ोन Pro वाला सीरीज़ क्यों बाय करनी है, सबसे पहले तो आपको ये मैक्रो मोड देखने को मिल रहा है, उसमें उसी के साथ साथ आपको three X, one X, point five X, तीन कैमरास का सपोर्ट देखने को मिल रहा है। और आप फोटोज़ के केस में वन एक्स, थ्री एक्स और पॉइंट फाइव एक्स में फ़ोटोज़ क्लिक कर सकते हो। उसी के साथ साथ पोर्ट्रेट मोड्स भी आप थ्री एक्स में शूट कर सकते हो और फिफ्टीन वाली सीरीज़ में, फिफ्टीन Pro में तो फाइव एक्स में भी क्लिक कर सकते हो और वन एक्स में भी क्लिक कर सकते हो, उसी के साथ साथ टू एक्स में भी। सो, दोस्तों आप देख सकते हो अगर आपको वीडियो शूट करनी है ना हाईएस्ट रेजोल्यूशन में, हाईएस्ट ग्रेड्स की, तो दोस्तों आप iPhone 13 Pro सीरीज़ से 14 Pro में, 15 Pro में प्रोरेस वीडियोस शूट कर सकते हो। वो जो है एक रॉ वीडियोस होने वाली है, बहुत ज़्यादा हाई रेजोल्यूशन वाली। इसी के साथ साथ आपको 13 सीरीज़ से ऊपर वाले फ़ोन्स में, 13 सीरीज़ में भी सिनेमैटिक वीडियोस का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। 15 Pro जो सीरीज़ आई है उसमें तो हर एक वीडियो मोड में आपको फोर के सिक्सटी एफ पी एस देखने को मिलेगा, चाहे वो सिनेमैटिक वीडियो हो। और लास्ट में मैं आपको कवर करना चाहूँगा कि फ़ोटो, अगर आपको फ़ोटो बेस्ट क्वालिटी में क्लिक करनी है तो Pro रो क्वालिटी में आप Pro सीरीज़ में क्लिक कर सकते हो, वो भी 13 Pro से शुरुआत करके, 13 Pro, 14 Pro और मैक्स भी काउंटेड ही है इसमें। और Non Pro मॉडल जो कि 14 और 14 प्लस, 13 और 13 मिनी, इनमें ये सारे फीचर्स इनेबल्ड नहीं है, जैसे कि प्रो रेस और Pro रो। तो दोस्तों अगर आपको highest quality photos videos click करनी है तो हमेशा Pro वाली सीरीज़ बाय करनी है। अब बात करते हैं नॉर्मल बंदे की कि नॉर्मल बंदा किस फ़ोन की तरफ जाए। तो दोस्तों अगर आपके पैसा खूब अवेलेबल है, पैसा आपके पास है, तो आप हमेशा Pro सीरीज़ बाय करो, क्योंकि फ्लेक्स भी करना रहता है एप्पल के डिवाइसेस का, राइट। अगर आपको, अगर आप समझदारी यूज़ करो, अगर आपको थोड़ा वैल्यू फॉर मनी चीज़ बाय करनी है और आपको इतनी ज़रूरत नहीं है, लेकिन आप लेटेस्ट iPhone भी बाय करना चाहते हो, तो आप दोस्तों iPhone 15 की तरफ Non Pro मॉडल्स की तरफ जाओ, जैसे कि लेट अज्यूम मैं iPhone 15 Pro Max buy करके लेके आया हूँ और इसी के साथ साथ मेरा दोस्त 15 बाय करके लेके आया है। सो 15 आपको मिलेगा सत्तर हज़ार के आसपास, वहीं 15 Pro और 15 Pro Max आपको डेढ़ लाख के आसपास देखने को मिलेंगे। सो बेनिफिशियल कौन सा हुआ? 15, क्योंकि सीरीज़ तो एक ही चल रही है, नाम तो एक ही आता है 15 और 15 Pro। सो दोस्तों ऐसे Non Pro मॉडल्स में ज़्यादा फ़ायदा है, पैसे भी बच जाते हैं और नाम भी हो जाता है। सो आई होप गाइज आपको ये जो वीडियो है वो पसंद आई होगी। इस वीडियो को लाइक करना, अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करना। Thanks for watching guys, thank you so much.